मेरा कहना ये है कि सरकार बहुत ही अच्छा कानून लाई है और हमारा इसमें पूरा समर्थन है ओजिस्वी शर्मा यह कानून लागू हो चुका है इसके लिए हम समर्तन करते हैं और हमको अधिक से अधिक प्रसनता है और सभी को बधाई दिना चाहेता हूं मेरा नाम आशिश शौबे इंदोर यह कानून सरकार का बहुत ही अच्छा कादम है जो कि बहुत पहले होना चाहिए था मेरा देश तो ऐसी आवादी से पिरित है बहुत ज़्यादा जन संख्या है और जो सरनार्थी लोग हैं खास करके इसलाम माने वाले जो मेरे पर उसी मुल्क के लोग हैं वहां आसांती के कारण सब का सब सौफ्ट अस्थान भारत ही आता है और यहां लोग जैसे तैसे राजनीतिक लोगों के कारण यहां की नागरिक्ता ले लेते हैं और यहां भी आसांती फैलाते हैं वो इसे गलत लोगों को रोकने के लिए यह कानून बहुत ही ज़रूरी है और यह बहुत पहले हो जाना चाहिए था क्या नम हो शुदिर कुमार कमलेश आज जैसे की सी ए नर्स के बारे में जो चर्चा है कि आज हो सकता है कि लागू हो जाए पुरे देश में तो इसे क्या कुछ फर्क परेगा अपर जनकारी नहीं है इस नागरिक्ता संसोधन अदिम लागू किया जाएगा तो इसे क्या कुछ फर्क परेगा क्या कुछ बदलाओ आएगा आपके जीवत देखिए बदलाओ तो आने का उमीध है ठीक न अभी आप कारण पूछेगा तो तुरत बता पाना मुस्किल है मगर चेंजिंग होने से कुछ पोजेटिव आने का चांस जो हम खोल के नहीं आपको बता रहे हैं मगर निकट भाई से में देखा जाएगा तो उनको नागरिक्ता मिलेगी तो इस पर क्या कुछ काना जाएगा तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा जहां तक देश को और अच्छा होगा इससे कोई खराबी नहीं होगा तो अगर यह कानून आज लागू हो जाता है तो इससे क्या लगता है कि जैसे आप वेवसाही है तो आपकी बिजनस कोई फर्क नहीं पड़ेगा पुछने पड़ेगा तो आप पक्ष में है विल्कुल सही है ठीक है तेस्कमार पंडे हुआ और जैसे कि यह जो है आज अनॉंस्मेंट किया जा सकता है कि लागू हो जाएगा तो इससे क्या बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि मेरे एक दोसरी देश से लोग व्यक्ति मनें यहां पर मेरे भारत मे च्छा राका करा सकता है बिहार में रह सकता है तो इसको नागरीकता देने का हक मिल जाएगा तो बहुत ब्रहिया रहेगा सब लोग का ... कि work लोग काता अच्छा रहेगा, यही का सब्सक्राइब